हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है PRAJAPAT STUDY POINT YouTube channel पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं हम मैथमेटिक्स के क्वेश्चन, और फर्स्ट हमारा जो एक्सरसाइज होगा वो होगा टाइम एंड वर्क से। जैसा कि मैंने एक पॉल डाला था और उसमें मैंने पूछा था कि टॉपिक बाय टॉपिक वीडियो डालें या फिर आपको प्रैक्टिस सेट डालने हैं। तो फ्रेंड देखिए, मैं आपके लिए दोनों काम करूंगा। पहले तो मैं क्या कर रहा हूं कि आपके लिए टॉपिक बाय टॉपिक भी डालूंगा, एक दिन में एक वीडियो टॉपिक बाय टॉपिक की, और दूसरी वीडियो है वो आपको किसकी मिलेगी, प्रैक्टिस सेट की। तो आपको क्या करना है कि इस वीडियो को अंत तक देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपको होने वाली है। सभी आपको कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाएंगे। हिंदी एंड इंग्लिश बोथ में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, किसी भी तरह के स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो प्यारे दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, बाद में आप भूल जाते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे पहले तो टाइम एंड वर्क के बारे में हम थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वर्क यदि हम करते हैं, कोई, कोई भी हम काम करते हैं, बेसिक से समझा रहा हूँ बिल्कुल, कोई भी हम काम करते हैं उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब ये होता है कि आप कितने दिन कार्य कर रहे हो, इसका मतलब आप कितना टाइम कार्य कर रहे हो, किसी कार्य को कितने टाइम के अंदर कर रहे हो। और दूसरा हो रहा है कि आप कितना काम कर रहे हो, आपकी क्षमता क्या है। आप एक दिन में दस काम कर रहे हो, बीस काम कर रहे हो, दस पेड़ लगा रहे हो, बीस पेड़ लगा रहे हो, तो वो क्या हो जाएगी आपकी दक्षता, इफिशियंसी, यानी एफिशिएंसी। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो वर्क है, वर्क इज इक्वल क्या होता है, वर्क इज इक्वल टू होता है आपका टाइम एंड एफिशिएंसी, यानी समय और दक्षता। किसी निश्चित समय में किया गया, सॉरी, से किसी निश्चित समय में कोई दक्षता होगी, उसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वर्क प्राप्त होगा, राइट। अब देखिए, मैं आपको बिल्कुल इसको ट्रिक से समझाऊंगा और जैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं बिल्कुल उसी मेथड से हम करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, A can do a work in a forty days. एक बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, फिर हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। A can do a work in a forty days and B can do the same work, ध्यान देना same work in a sixty days. यदि वो कह देता कि ए किसी काम को बीस चालीस दिन में, बी किसी अन्य काम को इतने दिन में, तो हम उसकी उसके बारे में कोई चीज़ पता नहीं लगाते, because हमें क्षमता निकालनी है, एफिशिएंसी निकालनी है, और एफिशिएंसी मालूम कब होगी, जब उन दोनों का वर्क सेम होगा, right. Work in a sixty days, sixty days कर रहा है, in how many days they can do it together, यानी कि ये दोनों मिलकर यदि साथ इस कार्य को करने लगे तो ये कितने समय में इस कार्य को कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए इसका सॉल्यूशन आप, हम आपको दिखाते हैं और किस तरह से सॉल्व करना है बिल्कुल ध्यान से समझना आपको। तो चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, इस ट्रिक्स के माध्यम से मैं आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। तो पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, देखिए ध्यान से समझो, ए किसी कार्य को 40 दिन में कर रहा है, इसका मतलब ये क्या है, हमारा टाइम है। क्या है? टाइम है। बी उसी कार्य को 60 दिन के अंदर कर रहा है, ये भी टाइम है। अब जब हम टोटल टाइम को मल्टी, इनका एलसीएम ले लेंगे, क्या ले लेंगे फ्रेंड्स, एलसीएम। तो इनका मैंने एलसीएम लिया कितना, 120। ये 120 क्या है, ये 120 हमारे पास आया कुल कार्य टोटल वर्क। क्या आया फ्रेंड्स, टोटल वर्क हमारे पास आ गया। अब देखो 120 टोटल काम है और ए एक दिन में 40 काम कर सकता है, सॉरी एक 40 दिन में किसी काम को कर सकता है, टोटल काम 120 है। तो यहाँ से इसकी क्षमता निकाले कि एक दिन में कितना काम ये कर सकता है। तो देखिए इसकी क्षमता आ जाएगी 3, यानी साठ चालीस को मैंने इसमें डिवाइड किया, उसी तरह से चालीस साठ को डिवाइड करूंगा तो इसकी क्षमता आ जाएगी 2। देखिए ये आपका क्या है टाइम, ये क्या है टोटल वर्क, ये क्या है हमारी एफिशिएंसी। क्या है एफिशिएंसी। मैंने क्या बोला था कि एफिशिएंसी इनटू टाइम, समय इनटू दक्षता ही क्या कहलाता है आपका वर्क। वही हो रहा है कि नहीं हो रहा। अब हमें क्या निकालना है कि दोनों कितने दिन में करेंगे, in how many days will together, right. तो देखिए अब आपको क्या टोटल वर्क 120 है, एफिशिएंसी 3 प्लस 2 दोनों की 5 हो जाएगी, पहले सिंगल सिंगल थी। तो हमें निकालना है टाइम, तो टाइम बराबर क्या होगा, टोटल, अ, आपका वर्क होगा और टोटल आपका कितना होगा एफिशिएंसी। एफिशिएंसी 5 है तो 24 डेज के अंदर आप इसको कर पाएंगे, राइट, वो कर पाएगा। तो बिल्कुल बेसिक सा छोटा सा क्वेश्चन था, I hope ये क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की ओर। सो फ्रेंड देखिए ये क्वेश्चन है जो मैं उन लोगों के लिए करा रहा हूँ जो बिल्कुल बेसिक से कर रहे हैं, बाकी सभी लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट है वो तो आपके चल ही रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A can do a work in a 6 days, B can do it a 8 days and C can do it in 12 days, in how many days can do it together, यानी कि तीनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो बिल्कुल वही मेथड हम इसके अंदर यूज करने वाले हैं, राइट। तो चलिए एक बार देखते हैं कि कैसे हमने इसको सॉल्व किया है। तो आ, प्यारे दोस्तों देखिए होता क्या है कि ए ने उस कार्य को 6 दिन के अंदर किया, बी ने उस कार्य को 8 दिन के अंदर किया, सी ने उस कार्य को 12 दिन के अंदर कर लिया। ठीक है, टोटल मैं वर्क इनका निकालूंगा कितना जाएगा 48। टोटल वर्क का मतलब क्या है एलसीएम। अब इनका एलसीएम कितना आ सकता था, 24 भी आ सकता था, आप अपनी सुविधा के अनुसार ले सकते हैं, जो एग्जाम के टाइम अपने माइंड में आ जाए दैट वही हमारा एलसीएम है, राइट। लेकिन एलसीएम का मतलब समझ के एलसीएम निकाला करो, 48 की जगह आपका 96 भी ये हो सकता था, राइट। लेकिन अब आप इसे ऐसा कर दोगे कि तीनों में डिवाइड ही नहीं होगा तो वो एक गलत बात है, राइट।
देखिए तो ये मेरा कितना हो गया टोटल वर्क 48, दक्षता कितनी हो गई इसकी 8, इसकी 6, इसकी 4, तो 48 टोटल वर्क है, 18 इनकी क्षमता है, तो टोटल कितने दिन के अंदर कर देंगे ये 24/9 दिन के अंदर। जैसे आपको ऑप्शन मिले उसके अकॉर्डिंग आप इसे चूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिया हुआ फर्स्ट ऑप्शन के अंदर 24/9 is the right answer. Next question is A can do a work in a 20 days, A and B can together. देखिए यहाँ पर आपको एंड बी दे दिया, can do it in a 12 days together, in how many days B can do it, right alone, अकेला कितने दिन में करेगा। देखिए जो लोगों को लग रहा है कि बिल्कुल आ-, आसान क्वेश्चन है तो आगे तक देखते रहिए, आपको अच्छे क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए ए इस कार्य को 20 डेज में के अंदर कर रहा है, राइट। ए प्लस बी किसके दिन, कितने दिन के अंदर कर रहे हैं, 12 डेज के अंदर। तो इनका जो हम टोटल वर्क निकालेंगे कितना जाएगा, 60 यानी इनका एलसीएम। अब इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी 3, और इन दोनों की क्षमता 3 और 2 5 हो जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ भाई, ए अकेले की क्षमता कितनी है 3, और ए और बी की जब 5 है तो यहाँ से मैं बी की निकालूं तो बी की क्षमता कितनी हो जाएगी बोलो, 2 हो जाएगी, राइट। तो बी की क्षमता मेरे पास 2 आ गई, तो बी अकेला कितने दिन में करेगा, तो 60/2 यानी 30 डेज के अंदर बी अकेला उस कार्य को कर देगा, राइट। तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाता है, ऑप्शन सी बिल्कुल correct. Next question is A can do a work in a 8 days and B can do it 12 days, A B C can do it in a 4 days together, then how many days C can do it. तो देखिए बिल्कुल इजीली आप इसे कर पाओगे। ए कितने दिन के अंदर कर रहा है, 8 दिन के अंदर। बी कितने दिन के अंदर कर रहा है उसको, 12 डेज के अंदर, राइट। और बी, सॉरी बी और C can do it in a 4 days. B और सी आपको यहाँ पर दिए हुए हैं, तो इजीली आपसे जो पूछा निकाल आप सकते हो। सो देखिए क्या दिया हुआ है आपको, ए 8 दिन में कर रहा है, बी 12 दिन में, A plus B plus C कितने दिन में कर रहे हैं इसको, 4 दिन में। मैंने इनका एलसीएम लिया 24, ये एक दिन के अंदर कितना काम करेगा 3, ये दो, ये कितना काम करेगा 2। लेकिन यदि ये तीनों मिल जाए तो एक दिन के अंदर 6 काम कर सकते हैं। देखो ए ने 3 काम किए, बी ने 2 काम किए, इसका मतलब सी ने कितना काम किया होगा, ओनली एक काम। कितना काम किया होगा, एक काम। तो टोटल 24 काम है, लेकिन वो एक दिन में एक ही काम कर पाता है, तो टोटल कितने दिन उसको लग जाएंगे, 24 डेज के अंदर वो कंप्लीट इसको कर देगा। सो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 24 is the right answer. Next question देखिए, and B can do a work in a 12 days, B and C can do at the same work in a 15 days. देखिए A plus B 12 days, B plus C 15 days, C and A can do 20 days, in how many days they will can do it separately. यानी अकेले अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेंगे। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा बढ़ गया है, आप सोच सकते हैं थोड़ा सा।
सो इसमें मेथड वही लगने वाला, लेकिन आगे थोड़ा सा ये चेंज हो जाएगा। A plus B twelve days, B plus C fifteen days, C plus A twenty days. Total काम कितने हो गया इनका, सिक्सटी बाई सिक्सटीन का एलसीएम आ गया। ये दोनों एक दिन में पांच काम कर पाएंगे, ये दोनों चार काम कर पाएंगे, और ये दोनों कितने काम कर पाएंगे, मात्र तीन काम कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ से, आ, मैं इनकी एफिशिएंसी निकालूं तो सभी दो दो बार काउंट हो गए, ए दो बार आ जाएगा, बी भी यहाँ पर दो बार आ जाएगा, सी दो बार आ जाएगा। तो कैसे निकालनी है मुझे, two A plus B plus C की दक्षता कितनी हो जाएगी, पाँच चार नौ तीन बारह। तो A plus B plus C की दक्षता कितनी हो जाएगी, मात्र छः हो जाएगी। तो यहाँ से अब आप इनकी सेपरेट एफिशिएंसी जो सेपरेट आप निकाल सकते हैं, A plus B plus C की छः है तो यहाँ से सी की कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, ये मैंने निकाला। बी की कितनी आ जाएगी, थ्री, ए की कितनी आ जाएगी, टू। तो टोटल वर्क कितना है, सिक्सटी। उसी अकॉर्डिंग आप इसे कर लीजिए, ये तीस दिन के अंदर करेगा, ये मात्र बीस दिन के अंदर कर देगा, और इसे तो पूरे साठ दिन ही इस काम के अंदर लग जाएंगे। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, तीस बीस साठ के अंदर ये इस वर्क को कंप्लीट कर देंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी टाइप का क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछा हुआ है। A and B can do a work in a thirty days, B and C can do it on thirty six days. और आगे क्या बोला है आपसे, C and A can do the same work in a forty five days and how many days A B and C can do this work together. Question वही है लेकिन इसे चेंज किस तरह से किया है देखना, इसे चेंज इस तरह से किया है कि इसमें आपसे बोल दिया कि तीनों मिलकर यदि उस कार्य को करने लगे तो उस कार्य को कितने दिन में निपटा देंगे। देखिए A plus B thirty days के अंदर कर रहा है, B plus C thirty six days के अंदर और C plus A forty five days के अंदर कर रहा है। टोटल वर्क कितना हो गया वन एटी, यानी कि एक सौ अस्सी इनका क्या आ जाएगा एलसीएम। देखिए ये छह दिन के अंदर कर रहे हैं दोनों। सबसे पहले मैं इनकी एफिशिएंसी यानी दक्षता निकालूंगा, दो से मल्टीप्लाई करना होगा, दो इधर डिवाइड में जाएगा, छः और पाँच ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह बटा दो इनकी क्या आ गई ए प्लस बी की क्षमता। अब हमें सेपरेटली नहीं निकालना because उसने क्वेश्चन में बोला है कि तीनों मिलकर, तो एक सौ अस्सी टोटल वर्क है और क्षमता कितनी है इनकी, सॉरी फ्रेंड्स देखिए आ, तो मैंने यहाँ पर 15 बाई टू कर दिया, 15 बाई टू को मैं इसमें डिवाइड करूंगा because मुझे क्या निकालना है टोटल डेज, तो 24 डेज के अंदर हमारा राइट आंसर आ जाएगा। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका A and B can to do in a days twelve days, मतलब किसी कार्य को बारह दिन में। A alone can do this work in a twenty days and B works half day, then how many. ध्यान से समझना, बी है जो एक दिन में आधा काम करता है यानी कि आधे दिन काम करता है, राइट। और then how many days A and B together can complete the work. एक चीज समझो, भाई एक दिन में जब वो आधा काम कर रहा है तो पूरे काम को दुगने दिन में करेगा ना, करेगा कि नहीं करेगा बोलो? बिल्कुल करेगा साहब। तो देखिए ए प्लस बी किसी कार्य को 12 दिन में कर रहे हैं, ए अकेला उसको 20 दिन में कर रहा है। टोटल वर्क 60 डेज हो जाएगा, इनकी दोनों की क्षमता कितनी आ गई? 5, इन दोनों इसकी अकेले की क्षमता 3 आ गई। अब मुझे क्या निकालना है कि ए इस कार्य को कंप्लीट कितने दिन में कर सकता है, मतलब वो, वो चीज़ मुझे चाहिए। तो ए कितने दिन में, ए की क्षमता यहाँ से कितनी आ जाएगी? 2, इसका मतलब ए 30 दिन में उस कार्य को कर सकता है, लेकिन वो तो आधे दिन ही काम कर रहा है। तो देखिए ए तो उस कार्य को 20 दिन में कर सकता है, बी कितने दिन में कर सकता है? 60 दिन में। बोलो कैसे? आ, ऐसे कि वो एक दिन में आधा काम कर रहा है। अब आप यहाँ से इजीली निकाल सकते हैं कि ए प्लस बी उस कार्य को कितने दिन में करेंगे, तो साठ बटा चार, पंद्रह दिन के अंदर उस कार्य को निपटा देंगे। तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा जनरल बिंदास क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एसएससी लेवल का क्वेश्चन है, बट आपके लिए मैं इसे सॉल्व करा रहा हूँ, right. A and B together can complete a work in a twelve days. A और बी किसी कार्य को साथ मिलकर 12 दिनों के अंदर कर रहे हैं। B plus C do it in sixteen days, right. A work for a five days. A पन, देखिए वहां तक कंप्लीट हो गई हमारी बात कि ए प्लस बी 12 दिन में कर सकते हैं और बी प्लस सी 16 दिन में। आगे क्या बोल रहा है कि ए ने 5 दिन काम किया, बी ने 7 दिन काम किया मात्र, then C completed the remaining work. देखिए 5 दिन में ये काम, 5 दिन इसने करा, 7 दिन में ही करा, और बाद में बोल दिया कि भाई सी अब तू अकेला करेगा, हमें नहीं पता जितना भी वर्क बचा है अकेला सी तू ही करेगा इस कार्य को, राइट, कितने भी दिन में करे। तो देखिए in how many days B can finish the work, तो कितने दिन के अंदर बी इस कार्य को समाप्त कर देगा। तो ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को। और सबसे पहले देखो ए प्लस बी 12 डेज के अंदर कर रहे हैं, B plus C 16 days के अंदर कर रहे हैं, then 48 total work है, इसका मतलब 48 उन्हें तीनों को कंप्लीट करना होगा, चाहे वो किसी भी तरह से करे। ए प्लस बी की एफिशिएंसी 4, बी प्लस सी की एफिशिएंसी 3। अब वो क्या कह रहा है क्वेश्चन के अंदर, यहां से देखिए एक सेकेंड फ्रेंड्स, क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल है, समझने में थोड़ा सा माइंड तो आपको अपना यूज करना ही होगा। देखिए उसने क्या बोला है कि ए प्लस बी, अ, किसी, अ, मतलब वो 5 दिन तक कार्य कर रहे हैं, राइट। तो देखिए ए अकेला 5 दिन कर रहा है, इसका मतलब बी और ए दोनों, अ, 5 दिन तो कार्य करेंगे, दोनों 5 दिन कार्य करेंगे, दोनों की क्षमता कितनी है 4, 5 दिन में कितना कार्य कर लेंगे बोलो, 20 कार्य कर लेंगे। समझ आया यहाँ तक? टोटल कार्य 48 है, बच कितना जाता है हमारे पास 28, राइट। अब देखो बी 7 दिन काम कर रहा था, कितने दिन काम कर रहा था, 7 दिन, लेकिन उसने 5 दिन तो ए के साथ ही कर लिया, तो सी के साथ है जो बी कितने दिन काम करेगा, बाकी उसके रिमेन्स कितने बचे हैं 2 डेज, तो 2 दिन बी और सी मिलकर कार्य करेंगे।
दो दिन में करेंगे, एफिशिएंसी तीन है, टोटल कार्य को छः कर देंगे। इसका मतलब टोटल कार्य कितना बचा है हमारे पास, बाईस काम टोटल बच गया है। कितना काम बच गया है फ्रेंड्स, बाईस काम। अब बाईस टोटल काम बच गया है और सी को अकेले को कितने दिन करना है, ग्यारह दिन, बिकॉज क्वेश्चन में हमें दे रखा है। तो बी की क्षमता कितनी आ गई, ओनली टू डेज की, सॉरी ओनली टू उसकी क्या आ गई क्षमता। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अब लास्ट क्वेश्चन आपके लिए, A can finish a work in a ten days if he works four hour per day. B can complete it fifteen days if he works five hours per day. Uh, if the work ten hours per day, then how many days the work will be finished. Hindi में देखिए, ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है यदि वह प्रतिदिन चार घंटे काम करे, मात्र चार घंटे। बी उसे पाँच घंटे में कर सकता है यदि पंद्रह दिन में समाप्त कर देगा पाँच घंटे करके। वह प्रतिदिन दस घंटे काम करे तो कितने दिन में समाप्त कर देंगे। तो इनका, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि वीडियो कैसी लगी। प्लीज़ यार वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।